Hello everyone, welcome to Saroj Mishra YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कस्तूरबा गांधी से शिक्षक भर्ती नोटिफिकेशन रिलीज हुई है। क्वालिफिकेशन, एज, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगी, सैलरी क्या रहेगा, फॉर्म कैसे भरना है और लास्ट डेट क्या है फॉर्म भरने का। इसमें कोई एग्जाम नहीं रहता। आप सभी जानते हैं कि कस्तूरबा गांधी जो है एक ऐसा स्कूल है जहां पर डायरेक्ट जो है भर्ती हो जाती है, मतलब कोई ना तो इवन इंटरव्यू भी नहीं होते, एग्जाम भी नहीं होता, इंटरव्यू भी नहीं होता है। जैसे कि पोस्ट ऑफिस में होता है ना डाक सेवक की भर्ती, बस आप एक फॉर्म भर दो, अगर हो गई शॉर्टलिस्टिंग तो आपको सीधे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाता है। ठीक ऐसे ही कस्तूरबा गांधी में भी यही फैसिलिटी है। एग्जाम का टेंशन नहीं रहता है, इंटरव्यू का टेंशन भी नहीं रहता है। सिर्फ अगर आपने अप्लाई कर दिया, शॉर्टलिस्ट हुए तो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुला लिया जाएगा। बाकी की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन, डिटेल, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में हम आगे कवर करते हैं। सबसे पहले आप देखेंगे कि वैकेंसीज की लिस्ट में स्टैंडर्ड सिक्स से लेकर स्टैंडर्ड एट के लिए, जिसमें कि हिंदी इंग्लिश के लिए है वन वैकेंसी टोटल, और ये सभी अनरिजर्व में है। यूआर में लिखा हुआ है। यूआर का मतलब होता है जनरल कैटेगरी, जनरल का मतलब UR means unreserved general category. इसमें किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करने वाले कैंडिडेट एप्लीकेशन आवेदन कर सकते हैं अगर एलिजिबल होंगे तो। तो मैथ्स के लिए एक है, साइंस के लिए एक है, सोशल साइंस के लिए एक है, फिजिकल एजुकेशन के लिए एक है, और ऐसे ही अलग अलग डिस्ट्रिक्ट से, ये तो एक डिस्ट्रिक्ट से आई हुई है, ऐसे अलग अलग डिस्ट्रिक्ट से और भी वैकेंसीज आ रही हैं या आ भी चुकी होंगी। इसके बाद स्टैंडर्ड नाइन टू ट्वेल्व के लिए फिर से है, हिंदी है, हिंदी लैंग्वेज के लिए वन वैकेंसी है, सब अनरिजर्व में है तो सब में एप्लीकेशन की जा सकती है। इंग्लिश के लिए, साइंस के लिए है, और साइंस में दो ग्रुप है, फिजिक्स फिजिक्स एंड मैथ्स, और दूसरा है केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी। इसके बाद सोशल साइंस के लिए एंड इकोनॉमिक्स के लिए teachers की रिक्वायरमेंट है। ये नोटिफिकेशन कहाँ से रिलीज हुई है वो पहले हम देखेंगे, और इसके बाद ये नोटिफिकेशन रिलीज हुई है झारखंड शिक्षा परियोजना हजारीबाग से आई हुई है, तो हजारीबाग जिले से आई हुई है। जैसा मैंने आपको बताया कि झारखंड से अलग अलग कई डिस्ट्रिक्ट से वैकेंसीज आने वाली थी, पहले ही आ चुके हैं, चतरा के आ चुके हैं और कई जगह के ऑलरेडी आ चुके हैं, और धीरे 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 सभी जिलों से आ रही है वैकेंसीज एक एक करके। तो आप अपने ज़िले का चेक करते रह सकते हैं। तो फिलहाल हजारीबाग डिस्ट्रिक्ट से आई हुई है और इसमें जो एप्लीकेशन की प्रोसेस रहेगी वो तो हम देखेंगे, पहले जो क्वालिफिकेशन चाहिए वो हम देख लेते हैं। तो सिक्स टू एट के लिए जैसा बताया जा रहा है कि क्रमांक एक, दो, तीन, चार एवं पाँच पर अंकित पदों हेतु, तो एक, दो, तीन, चार एवं पाँच पर अंकित पद कौन कौन से वो आप देख लें। यहाँ पे है भाषा, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और शारीरिक फिजिकल एजुकेशन सिक्स टू एट। इनके लिए क्या चाहिए सिक्स टू एट के लिए, मतलब सिक्स टू एट के लिए ये बता रहे हैं कि 50 परसेंट या अबव मार्क्स के साथ 50 प्रतिशत या अधिक अंकों के साथ में ग्रेजुएशन होना चाहिए, और अगर S T S C candidate है तो पाँच प्रतिशत की छूट दी जाएगी। और इसके अलावा ग्रेजुएट होने के अलावा और क्या चाहिए सिक्स टू एट के लिए, अभी जो है सिक्स टू एट के लिए हम देख रहे हैं।
बीएड होना होगा या फिर डिप्लोमा डीएड डीएलएड वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे सिक्स टू एट में बीएड वाले भी कर सकते हैं या डीएड डीएलएड वाले भी कर सकते हैं और फिजिकल एजुकेशन में बीपेड वाले सिर्फ कर सकते हैं, उनको बीएड या डीएलएड की ज़रूरत नहीं है। इसके साथ में सिक्स टू एट में और क्या बताया गया, सिक्स टू एट में आपको झारखंड का टेट किया हुआ होना चाहिए। सिक्स टू एट में, नाइन टू ट्वेल्व में ऐसा कुछ नहीं है। तो झारखंड सरकार द्वारा कक्षा छः से आठ के लिए आयोजित शिक्षक पात्रता परीक्षा में उत्तीर्ण रहना, मतलब यहाँ पे सीटेट नहीं चलेगा, यहाँ पे आपको झारखंड जेटेट होना चाहिए क्लियर। और जैसा जेटेट तो पता ही है कि कितने सालों पहले जेटेट हुआ, अभी तो हुआ ही नहीं है जेटेट। तो खैर जो भी है, ये है कंडीशन सिक्स टू एट के लिए। और इसके बाद जो है एज क्राइटेरिया भी देखेंगे, एज क्राइटेरिया एक ही साथ सबके लिए दे दिया गया। नाइन टू टेन को पढ़ाने के लिए फिफ्टी परसेंट या अबव मार्क्स के साथ में स्नातक की अर्हता चाहिए। और इसके बाद तो यहाँ पे देखिए पोस्ट ग्रेजुएशन नहीं मांग रहे हैं, यहाँ पे स्नातक मांग रहे हैं, तो ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे फिफ्टी परसेंट या अबव मार्क्स के साथ में रिलेटेड सब्जेक्ट में ग्रेजुएट होना चाहिए। फाइव परसेंट की relaxation S T S C candidates को दी जाएगी। अगर उच्चतर अगर पोस्ट ग्रेजुएट है तो उसको प्राथमिकता दी जाएगी। और बीएड चाहिए, इसमें सी टेट जे टेट कुछ भी नहीं चाहिए, तो इसमें सिर्फ ग्रेजुएट प्लस बीएड एप्लीकेशन कर सकते हैं। तो ये वाली जो पोस्ट है ना नाइन टू ट्वेल्व, ये अच्छा है, इसमें सिर्फ बीएड है किसी के पास, आप में से किसी के पास बीएड है और ग्रेजुएट है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी यहाँ कम दी जाती है, लेकिन कस्तूरबा में महिलाएं सिर्फ एप्लीकेशन कर सकते हैं। जैसा आप जानते हैं अभी कस्तूरबा में सिर्फ जो है ना महिलाएं ही आवेदन कर सकते हैं, क्योंकि ये बालिका शिक्षा, बालिका विद्यालय होने के साथ में बालिका आवासीय विद्यालय है, तो जो teachers हैं फुल टाइम teachers, उनको फीमेल को ही हायर किया जाता है, जो कि छात्रावास के ही आसपास उनको रेसिडेंस दिया जाता है या छात्रावास के बीच में ही फ्लैट्स दे दिए जाते हैं उनको, तो इसलिए महिलाओं का ही चयन किया जाता है और महिलाएं ही सिर्फ एप्लीकेशन कर सकते हैं। तो फिलहाल जो फिफ्टीन, पहले तो जो झारखंड में फ्री रेसिडेंस होता था, फ्री मील होता था, जितने टाइम का भी मील है सब फ्री होता था। अब, अब क्या दिया जा रहा है मील और रेसिडेंस का पता नहीं, बट सैलरी है फिफ्टी। हाँ रेसिडेंस तो अभी भी देंगे, रहने की कुछ व्यवस्था तो देंगे जब रेसिडेंशियल और वहाँ रहना है तो। तो पंद्रह हज़ार आठ सौ चालीस रुपये आपको हाथ में मिलेंगे। और जैसे जैसे तीन साल ख़त्म कर लेंगे, अगर आप तीन साल कंप्लीट कर लेते हैं तो फिर सीधे जो है सात सेवन थाउजेंड और बढ़ा देंगे, तो फिर बाईस हज़ार तेईस हज़ार सैलरी हो जाएगी। और हर साल जो है टू फिफ्टी रुपीज़ बढ़ाएंगे, every year two fifty rupees की इंक्रीमेंट मिलेगी, ईयरली इंक्रीमेंट। और जैसे तीन साल आप कंप्लीट कर लेते हैं सक्सेसफुली तो फिर सेवन थाउजेंड रुपीज़ बढ़ा देंगे इसमें, तो फिर बाईस या तेईस हज़ार रुपये सैलरी मिलने लग जाएगी। और साथ में रेसिडेंस की फैसिलिटी होती है। एज क्राइटेरिया में सिर्फ महिला अभ्यर्थी ही इसमें एप्लीकेशन कर सकते हैं।
पुरुष अभ्यर्थियों का आवेदन स्वीकार किया ही नहीं जाएगा, पुरुष जो अभ्यर्थी उनका स्वीकार ही नहीं होगा। अभ्यर्थी ठीक है। इसके बाद एज जो क्राइटेरिया वो ट्वेंटी वन ईयर्स मिनिमम होना चाहिए, थर्टी फाइव ईयर्स ऊपरी आयु सीमा जनरल कैटेगरी के लिए। तो अभी तो जितने सीट है सब जनरल में ही है, तो इसलिए अब फीमेल के लिए थर्टी एट ईयर्स है, तो यहाँ पे थर्टी एट ईयर्स तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अड़तीस वर्ष तक की महिलाएं जो है एप्लीकेशन कर सकती हैं। इसमें आवेदन कैसे करना है वो भी देख लेते हैं, ऑफिशियल वेबसाइट भी देखेंगे हम। एज कैलकुलेशन कौन सी डेट को ले, तो महिलाओं के लिए अड़तीस वर्ष ऊपरी आयु सीमा है और एक जून 2023, एक जून 2023 को बेस लेके आपको एज कैलकुलेशन करनी है। तो इसके बाद जो है एप्लीकेशन कैसे करना है, तो आवेदन में सब वेबसाइट का जो लिंक है वो है डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट, हम विजिट भी करेंगे, लेकिन ऐसे आपको नोट डाउन करने के लिए W W dot Hazaribagh dot nic dot in पर आपको विजिट करना है। आप कुछ भी नहीं करें, गूगल पे लिखें हजारीबाग वेबसाइट तो भी आपको Hazaribagh dot nic dot in सामने आएगा और उसी में सामने में ही आपको एडवर्टीजमेंट देखने को मिलेगी, वो मैं आपको दिखा भी देती हूँ। तो पहले अप्लाई कैसे करना है, क्या क्या चीज़ें अटैच करनी है ये आपको देखना है। आवेदन के साथ जो है ना संलग्न किए जाने वाले अनुलग्नक, तो तेईस इंटू दस सेंटीमीटर का अपना पता लिखा हुआ दो लिफाफा आपको लेना है। सभी शैक्षणिक और प्रशैक्षणिक जितना भी आपके पास टेंथ और दसवीं से लेके अभी तक का जितना भी आपके पास ग्रेजुएट तो मांग रहे हैं, केवल ग्रेजुएशन मांग रहे हैं वहां तक का, और बीएड किया है या डीएड किया है या डीएलएड किया है या जो भी है आपके पास, उन सभी की टेंथ ऑनवर्ड पासिंग सर्टिफिकेट और मार्कशीट, उन सभी की फोटो कॉपी लेके सेल्फ अटेस्ट करना है, मतलब अपनी सिग्नेचर करनी है उस पर, और वो सब अटैच करना है। दो लिफाफे लेने हैं, तेईस बटा दस सेंटीमीटर का अपना पता लिख देना उस पर, वो भी अटैच करना है। आरक्षित है तो आपको यहाँ तो जनरल कैटेगरी में सब है तो आरक्षित, फिर भी अगर आरक्षित है तो, और आवासीय प्रमाण पत्र झारखंड राज्य का लगेगा, तो झारखंड के जो आवासीय हैं वही अप्लाई कर सकेंगे। झारखंड राज्य के सक्षम प्राधिकार द्वारा निर्गत नियोजन हेतु आवासीय प्रमाण पत्र की स्व अभिप्रमाणित छाया प्रति, तो झारखंड का डोमिसाइल भी यहाँ पर आपको लगने वाला है। तो जो झारखंड के वही अप्लाई कर सकेंगे, बेसिकली जो झारखंड के हैं डोमिसाइल है जिनके पास वही अप्लाई कर सकेंगे। ये सारी चीजें आपको अटैच करके दिए गए एड्रेस पे, ऊपर ही एड्रेस दिया होगा, यहाँ देखा जहाँ एडवर्टीजमेंट है ना वहीं पर दिया हुआ एड्रेस, वहीं पर आपको भेज देना है। तो ये एड्रेस है। महिला अभ्यर्थियों से निम्न अंकित शर्तों के अधीन इतना इतना आवेदन 21 अक्टूबर तक पहुंच जाना चाहिए। कौन सा डाक से आपको रजिस्टर्ड पोस्ट यूज करना, गवर्नमेंट पोस्ट ऑफिस में जाना है, रजिस्टर्ड पोस्ट आपको यूज करना है। और ये एड्रेस है जिला शिक्षा पदाधिकारी सह जिला कार्यक्रम पदाधिकारी समग्र शिक्षा अभियान कार्यालय, ये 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 पूरा यहाँ तक जितना भी एड्रेस है ये है एड्रेस, इस एड्रेस पर आपको भेज देना है रजिस्टर्ड पोस्ट से, ये ध्यान रखना, गवर्नमेंट वाली पोस्ट ऑफिस जो है उसमें। और दो अपना पता लिखा हुआ तेईस बटा दस सेंटीमीटर का, दो लिफाफा अपना पता लिखा हुआ वो भी अटैच करना है। तो ये हो गया। अब नीचे देख लेते हैं, अगर एप्लीकेशन फॉर्मेट दी हुई है तो वो एप्लीकेशन फॉर्मेट भी अटैच करना होगा, नहीं दी हुई है तो कोई बात नहीं है फिर तो।
हाँ ये देखें एप्लीकेशन फॉर्मेट दिया हुआ है ना, ये एप्लीकेशन फॉर्मेट भी आपको डाउनलोड करके फिल कर लेना है। Jharkhand education project Hazaribagh application form. अब चलिए ऑफिशियल वेबसाइट पर, ये official website Hazaribagh dot nic dot in, ये होम पेज है। होम पेज पे जैसे ही आप आते हैं थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन आपको करना है एंड व्हाट्स new सेक्शन में आपको जाना है। व्हाट्स new सेक्शन में आप देखेंगे कि इसमें जो है यहाँ पर ही आपको नोटिस मिल जाएगा। इसी में विज्ञापन के साथ में फॉर्म भी दिया हुआ है। Click here to download the full advertisement. Important notice for the selection of teachers in Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya Katka Katkamdag from Jharkhand Shiksha Pariyojana Hazaribagh, Hazaribagh से एक्चुअली है। ऑफिशियल वेबसाइट के लिंक के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को नीचे तक स्क्रॉल डाउन करके चेक कर लें, लिंक आपको अवेलेबल मिल जाएगी। आप सभी को best wishes, thank you very much.